नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। दोस्तों, PUBLIC CARRIER YouTube CHANNEL की तरफ से मैं विनोद एक बार फिर से आप लोगों का मोस्ट वेलकम करता हूं। एक और इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए, बहुत ही अच्छी और सटीक इन्फॉर्मेशन। मैंने आप लोगों के लिए वो सवाल तैयार किए हैं जिनका आंसर आप लोग जानने के बहुत ही ज़्यादा इच्छुक हैं कि लगभग आगे जो वैकेंसी आने वाली है उसमें क्या कुछ हो सकता है। देखिए, जो एज की बात है या फिर वैकेंसी आने की बात है, ये हम अलग से वीडियो आप लोगों के लिए तैयार करेंगे। एज पर अलग वीडियो आएगी और जो फॉर्म की जो डेट है उसे लेकर एक अलग वीडियो हम आप लोगों को बना के देंगे। वो दोनों ही टॉपिक इस वीडियो के नहीं है। टॉपिक इस वीडियो के हैं कि पदों की संख्या कितनी होगी, अच्छा एक सीट पर कंपटीशन कितना रहेगा, कितना कठिन मुकाबला होने वाला है, अगला कितने फॉर्म पढ़ने की पूरी उम्मीद है और तैयारी करें तो आखिर कैसे करें ताकि कम समय में ये जो भर्ती है इसमें बाजी मारी जा सके। तो आप लोगों ने सुना होगा छब्बीस हज़ार से ज़्यादा जो पद हैं वो सिविल पुलिस के हैं और छब्बीस हज़ार के समथिंग में सिविल पुलिस के प्लस 8,400 के समथिंग में जो पद हैं, 8,400 के समथिंग में वो पीएसी के पद हैं। इस प्रकार यदि जोड़ा जाए तो आंकड़ा 35,000 के आसपास का रहेगा। 35,000 के आसपास जो पद हैं वो आने वाले हैं साल 2022-23 के नाम से ये भर्ती आने वाली है। ठीक है भैया, पदों की संख्या बता दी, एक सीट पर कितना कंपटीशन है, कितना कठिन मुकाबला है, तो मैं भी आप लोगों को बताने वाला हूं। कितने फॉर्म पढ़ने की उम्मीद है, तो ये वीडियो जब पूरी खत्म होगी तो आप लोगों के दिमाग से डाउट हट हट जाएगा। तैयारी कैसे करें, सबसे पहले मैं इस सवाल का आंसर आप लोगों को दे देता हूं। देखिए, इसमें चार सब्जेक्ट आते हैं, हिंदी, मैथ, रीजनिंग और जीके। हिंदी सैंतीस प्रश्न पर आती है, जीके अड़तीस प्रश्न पर आती है, जो मैथ है वो बीस प्रश्न पर आता है और रीजनिंग पचपन प्रश्नों पर आती है। ओवरऑल मिलाकर डेढ़ सौ सवाल तीन सौ अंक के आते हैं भैया। पॉइंट फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी इसमें रहती है, यानी एक बटे दो की नेगेटिव मार्किंग रहती है। दो घंटे का समय मिलता है, ऑफलाइन आप लोगों का एग्जाम होता है। ठीक है ना, ये सारा जो प्रोसीजर मैंने आप लोगों को बता दिया। तैयारी कैसे करें, अब तैयारी आप लोगों को भाई अपने हिसाब से कम से कम एक सब्जेक्ट को दो घंटे आप लोगों को देना ही देना होगा प्रत्येक घंटे। और मैं तैयारी कैसे करें इस पर एक स्पेशल वीडियो बना के दूंगा आप लोगों को, स्पेशल वीडियो आएगी मेरी इस टॉपिक पे। देखिए, मैं आप लोगों से अब थोड़ा सा मतलब आप लोगों को सबसे पहले कुछ पुराना डेटा दिखाता हूं। एक पुराने डाटा के सर्वे के अनुसार ही हम कह सकते हैं कि पदों की संख्या इतनी हो जाएगी भाई इसमें। देखिए, ये भर्ती है चौंतीस सात सौ सोलह पदों वाली।
अखिलेश सरकार मेरिट वाली जो भर्ती है चौंतीस सात सौ सोलह, इस भर्ती में आप लोग ये मान के चलिएगा जो आवेदन की प्रक्रिया थी उसमें जो आवेदन डाले गए कितने, देखिए इसमें जो आयु है 18 से 22 ली गई थी, ये अखिलेश सरकार की भर्ती थी जिसमें 20,70,000 से अधिक महिला और पुरुषों ने आवेदन किया, यानी 18 से 22 में यह आंकड़ा 21 लाख के आसपास का रहा जो आवेदन करने वाले लोग थे। ठीक है भैया, ये चौंतीस हज़ार सात सौ सोलह था। आगे बात करते हैं नेक्स्ट इकतालीस छः सौ दस वाली वैकेंसी। इकतालीस छः सौ दस वाली वैकेंसी ये और भी पहली वाली जो वैकेंसी है जिसमें रीजनिंग का वर्चस्व ज़्यादा रहता था, 2013 वाली जो भर्ती है वो, इसमें जो आवेदन डाले गए थे, ठीक है ना, तो आवेदन लगभग बाईस हज़ार मतलब बाईस लाख चौबीस हज़ार के समथिंग में जो आवेदन है वो डाले गए थे, बाईस लाख चौबीस हज़ार इकतालीस छः सौ दस पोस्ट के लिए। अगला देखिए इकतालीस पाँच सौ बीस साल 2018 जनवरी वाली भर्ती, इसमें बाईस लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ चौरासी लोगों ने आवेदन डाला था। ठीक है, आगे बात करते हैं उनचास पाँच सौ अड़सठ की, तो इसमें तेईस लाख अभ्यर्थियों ने फॉर्म डाला था। फर्क क्या है, देखिए जो तीन मैंने आप लोगों को पहली वैकेंसी बताई है उनमें 18 से 22 एज काउंट की गई थी, लेकिन उनचास पाँच सौ अड़सठ में, उनचास पाँच सौ अड़सठ में जो आयु काउंट की गई थी वो 18 से 23 वर्ष काउंट की गई थी। 18 से 23 यानी एक साल की इसमें छूट दी गई थी, रिलैक्सेशन दिया गया था। तो एक साल का रिलैक्सेशन देने के बाद इसमें जो आवेदन किया 23 लाख लोगों ने किया। तो आप लोग ये मान के चलिएगा कि थोड़ा सा उस समय से जो बच्चे हैं उनकी जो संख्या है पास होने में थोड़ा सा जो अंतर है वो जरूर आया है। पहले बहुत कम लोग पास हुआ करते थे, अब बहुत ही ज़्यादा लोग जो है वो पास हो रहे हैं, तो इसका फ़र्क बिल्कुल पड़ने वाला है। अब जो पैंतीस हज़ार के आसपास आपकी भर्ती आ रही है, इसमें आप लोग कितने आवेदन देखने को आप लोगों को मिलेंगे। देखिए इसमें यदि 18 से 22 एज ही ली गई तो इसमें 22 लाख बच्चे ही आवेदन करेंगे, ये पक्का श्योर है। लेकिन इसमें जो छूट है वो मिल सकती है और एज जो है वो 18 से 23 रहने का पूरा पूरा अनुमान है और उससे ज़्यादा रहने का अनुमान है। तो आवेदनकर्ता कितने रह सकते हैं, 23 से 24 लाख के आसपास इस भर्ती में फॉर्म आ सकते हैं। तो कितना कठा मतलब कितना कड़ा और कठिन मुकाबला है यहाँ पर देखिए। यदि 23 लाख बच्चों ने आवेदन किया और पैंतीस हजार सीट हैं तो प्रत्येक सीट पर पैंसठ पॉइंट सात एक बालक आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। लगभग पैंसठ बच्चा एक सीट पर बच मतलब बना हुआ है। सबसे टफ जो यहाँ पर ही मुकाबला है, एक चौंतीस सात सौ सोलह वाले में टफ सबसे टफ था और एक यहाँ पर सबसे टफ जो है वो मुकाबला है। अगर बाय the way as में रिलैक्सेशन दे दिया गया और एज में रिलैक्सेशन देने के बाद में अनुमान रहेगा लगभग 25 लाख जो बच्चे हैं वो आवेदन करेंगे और इस प्रकार जो एक सीट पर एक बच्चा आएगा, एक सीट पर इकहत्तर दशमलव चार दो बच्चे होंगे। तो आप लोग ये देख के चलिए कि कंपटीशन कितने हाई लेवल का होने वाला है, आप लोगों को कितनी मेहनत की जो आवश्यकता है वो पड़ने वाली है, एक्स्ट्रा की भी ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि मुकाबला कोई यहाँ पर किसी से कम नहीं होने वाला, मुकाबला पूरा रहेगा। तो मैंने आप लोगों को बता दिया है कि आयु सीमा 18 से 22 नहीं, 18 से 23 काउंट होगी। ये मेरी अपनी ओपिनियन है, मेरा अपना विचार है। और आवेदनकर्ता मैंने बता दिया है 23 लाख अगर होते हैं तो पैंसठ पॉइंट सात एक बच्चा एक सीट पर रहेगा। अगर 25 लाख आवेदनकर्ता होते हैं और पैंतीस हज़ार सीट हैं तो इकहत्तर दशमलव चार दो बच्चा एक सीट पर रहेगा। तो इस प्रकार देख लीजिए कितना कठिन मुकाबला होने वाला है इकतालीस पाँच सौ बीस और उनचास पाँच सौ अड़सठ पदों की अपेक्षा इस भर्ती में, क्योंकि इसमें चौदह हजार पद कम हैं, ठीक है ना। इकतालीस पाँच सौ बीस से छः हज़ार पद कम और उनचास पाँच सौ अड़सठ से लगभग चौदह हज़ार पद कम है। और फॉर्म की संख्या वहां पर भी बाईस तेईस लाख थी, यहां पर भी बाईस तेईस लाख थी, और अब की बार हो सकता है ज़्यादा ही बच्चे फॉर्म डालेंगे, कम नहीं डालेंगे। तो कंपटीशन अब की बार ज़्यादा होने वाला है पिछली दो भर्तियों की अपेक्षा। तो मैंने आप लोगों को पूरा दिखाया कि पैंतीस हज़ार के आसपास पद, एक सीट पर कंपटीशन कितना, कितना कठिन मुकाबला है, कितने फॉर्म पड़ने की उम्मीद, सभी का सटीक डाटा आप लोगों तक पहुंच गया होगा। इस वीडियो को अपने अपने दोस्तों के पास में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। सटीक जानकारी बिल्कुल आप लोगों को दी है। चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। Thank you, bye.